Yamunanagar में संत शिरोमणि गुरु रविदास जी की 646वीं जयंती के उपलक्ष्य में राज्य स्तरीय कार्यक्रम जगाधरी अनाज मंडी में आयोजित किया गया। इस भव्य कार्यक्रम में श्री गुरु रविदास विश्व महापीठ के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व राज्यसभा सांसद दुष्यंत कुमार गौतम ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की। इस मौके पर पत्रकारों से बातचीत में दुष्यंत कुमार गौतम ने कहा कि वर्तमान की प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार जितने भी देश में महापुरुषों के प्रति समर्पित है और सभी संतों को नमन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और श्रीलंका में आज लोग भूखे मर रहे हैं, वो दाने दाने से मोहताज हैं, लेकिन हम केंद्र सरकार 3 साल से 80 करोड़ लोगों को मुफ्त भोजन देने का काम कर रही है।
संत शिरोमणि गुरु रविदास जी की 646वीं जयंती पर हरियाणा सरकार ने राज्य स्तरीय 3 कार्यक्रम रखे। उनका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं, क्योंकि ये सरकार, वर्तमान की सरकार, हरियाणा सरकार हो या केंद्र सरकार हो, जितने भी महापुरुषों ने देश के एकता अखंडता के लिए काम किया है और अपना जीवन दिया है, उनके लिए समर्पित सरकार है। इसलिए सभी संतों के लिए नमन करने की सरकार है। आज रविदास जी का हम 646वां जयंती वर्ष मना रहे हैं और जो उन्होंने स्लोगन दिया है, जो हमें शिक्षा दी है, ऐसा चाहो राज में मिले सभी को अन्न, छोट बड़े संग बसे रविदास रहे प्रसन्न। मानव अधिकार का संविधान भी इस पर आधारित है और वहीं पे हमारी सरकार भी उसी पर चल रही है। सब मिले सभी को अन्न। आपने देखा होगा जहाँ हमारे पड़ोसी देशों के अंदर, चाहे वह पाकिस्तान हो, श्रीलंका हो, दाने दाने से मोहताज है। आज हम 3 साल से 80 करोड़ लोगों को फ्री भोजन देने का काम करें। छोटे बड़े संघ बसे हैं। आपने देखा होगा सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास। हमने सारी योजनाओं का जो उल्लेख किया गया है, जो दी गई हैं, हमने उसमें जाति नहीं देखी, धर्म नहीं देखी, भाषा नहीं देखी। इसलिए इन महापुरुषों के, संतों के बताए हुए रास्ते पर ये हमारे लिए मूल्य है, ये हमारे लिए सारी मजबूत स्थिति देने के लिए नैतिक चीज़ें जो हमको सिखाई गई है।
कार्यक्रम में शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुज्जर, विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता, अंबाला सांसद रतन लाल कटारिया, कुरुक्षेत्र सांसद नायब सिंह सैनी, करनाल से सांसद संजय भाटिया, पूर्व मंत्री कर्णदेव काम्बोज, अंबाला विधायक असीम गोयल, थानेसर विधायक सुभाष सुधा, पूर्व चेयरमैन डॉक्टर ऋषिपाल सैनी सहित अन्य नेता भी कार्यक्रम में मौजूद रहे। Bureau report, Navdesh Times.